हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का study non stop चैनल पर। दोस्तों, ये General Science Practice Set का नौवां पार्ट है और इसमें हम लोग General Science के 25 क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। सभी क्वेश्चंस बहुत इंपॉर्टेंट होंगे क्योंकि सारे क्वेश्चंस मैंने रेलवे में पिछले एग्जाम्स में पूछे गए क्वेश्चंस पर बेस्ड क्वेश्चंस मैंने सारे लिए हैं। तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा और अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर कर दीजिएगा। और अगर आपको PDF चाहिए होगा तो PDF के लिए आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा हमारे Telegram चैनल का, उसको ज्वाइन कर लीजिएगा। वहाँ पे सारी PDF मैं अपलोड कर देता हूँ, ठीक है, वहाँ से PDF आपको मिल जाएगी। और जिन क्वेश्चंस का आंसर पता होगा आपको, उनका आंसर आप कमेंट में करते रहिएगा, ठीक है। तो दोस्तों आइए शुरू करते हैं। तो दोस्तों पहला क्वेश्चन है, कवक की कोशिका भित्ति किससे बनी होती है? तो कवक यानी कि फंगी, तो इसकी कोशिका भित्ति यानी कि सेल वॉल जो है किससे बनी होती है? तो ये बनी होती है काइटिन की, ठीक है, काइटिन की बनी होती है कवक की। और अगर बात करें प्लांट की किससे बनी होती है, तो प्लांट की बनी होती है सेलुलोज से, ठीक है, प्लांट की बनी होती है सेलुलोज से। और एनिमल्स की किससे बनी होती है? तो एनिमल्स में जो है कोशिका भित्ति नहीं होती है, सेल वॉल नहीं होती है। और बैक्टीरिया का पूछा जाए, बैक्टीरिया की किससे बनी होती है? तो बैक्टीरिया की बनी होती है अमीनो एसिड, अमीनो एसिड और इसके अलावा कार्बोहाइड्रेट से, ठीक है, अमीनो एसिड और कार्बोहाइड्रेट से बनी होती है बैक्टीरिया की, ठीक है। तो ये सब भी आप याद रखिएगा। तो यहाँ पे डी ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा, कवक की किससे बनी होती है? काइटिन से। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा कार्बन का यौगिक नहीं है? तो कार्बन का यौगिक, यौगिक यानी कि कंपाउंड, तो यौगिक क्या होते हैं? तो दो या दो से अधिक तत्व जब एक निश्चित अनुपात में मिलते हैं तो क्या बनता है? कंपाउंड बनता है या यौगिक बनता है, ठीक है। तो यहाँ पे संगमरमर दिया गया है, तो संगमरमर जो है आपका इसका फॉर्मूला होता है सी ए सी ओ थ्री, ठीक है। तो ये जो है कार्बन का एक यौगिक है क्योंकि इसमें कैल्शियम है और कार्बन है और यहाँ पे ऑक्सीजन है, ठीक है। तो एक निश्चित अनुपात में जब इस तरह से वो मिलते हैं तो क्या बनता है? संगमरमर बनता है। और डोलोमाइट क्या होता है? तो ये भी जो है कार्बन का यौगिक है। डोलोमाइट होता है जब कैल्शियम कार्बोनेट में लगभग 10% मैग्नीशियम होता है तो उसको कहते हैं डोलोमाइट, ठीक है। तो ये भी जो है कार्बन का यौगिक है। मीथेन की बात करें तो मीथेन का फॉर्मूला क्या होता है? सी एच फोर, ठीक है। तो ये भी एक हाइड्रोकार्बन है, हाइड्रोजन और कार्बन से मिलकर के बना है यौगिक, तो ये भी जो है कार्बन का यौगिक है। और हीरा क्या है? तो हीरा जो है कार्बन का यौगिक नहीं है क्योंकि इसमें जो है कार्बन के अलावा और कोई तत्व नहीं है, ठीक है। हीरा इसका जो है सिंबल क्या होगा? सी होगा, क्योंकि ये जो है कार्बन का एक एलोट्रोप है, कार्बन का एक अपर रूप है, ठीक है। तो कार्बन के और कौन कौन से अपर रूप होते हैं? तो कार्बन के और अपर रूप होते हैं ग्रेफाइट, ग्रेफाइट इसका अपर रूप होता है, और इसके अलावा फुलेरिन। तो ये सब जो है कार्बन के अपर रूप हैं जो कि एक क्रिस्टलीय अपर रूप होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा? कार्बन का यौगिक कौन सा नहीं है? तो हीरा जो है इसका यौगिक नहीं है कार्बन का, ये अपर रूप है। अगला क्वेश्चन है, यदि डोबर्नियर के त्रिक का पहला और तीसरा सदस्य कैल्शियम और बेरिलियम है तो इस त्रिक का दूसरा सदस्य कौन होगा?
तो डोबर्नियर के ट्रिक यानी ट्रायड से संबंधित कई क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो इसको आप अच्छी तरह समझ लीजिएगा। डोबर्नियर जो है साइंटिस्ट थे जिन्होंने पहली बार तत्वों का वर्गीकरण किया था। इसके लिए इन्होंने इन्होंने क्या किया था, परमाणु भार के बढ़ते हुए क्रम में तत्वों को सबसे पहले अरेंज किया। फिर इन्होंने तीन तीन तत्वों के ट्रिक बनाए थे, तीन तीन तत्वों के क्या बनाए थे, ट्रायड्स बनाए थे, त्रिक। ठीक है, तो मान लीजिए उसमें एक तत्व ए है, दूसरा बी है और तीसरा सी है। तो इन्होंने ये बोला कि इन तीनों तत्वों की प्रॉपर्टीज यानी कि इनके जो गुण होंगे वो आपस में मैच करते होंगे, ठीक है, लगभग मैच करते होंगे। और इसके अलावा इन्होंने ये कहा जो बीच वाला तत्व है इसका जो परमाणु भार होगा पहले तत्व के यानी कि ए के और सी के पहले और तीसरे तत्व के परमाणु भारों के औसत के बराबर होगा। ठीक है, जैसे कि यहाँ पे इनका जो पहला ट्राइड है लिथियम, सोडियम और पोटेशियम का, तो इसमें जो है लिथियम का परमाणु भार कितना है, सात है और पोटेशियम का उनतालीस है। जब हम इसका एवरेज निकालते हैं तो यहाँ पे आता है तेईस, जो कि बीच वाले तत्व के बराबर है तेईस। इसी तरह से आप देख सकते हैं यहाँ पे क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन, ये इनका दूसरा ट्रायड है। तो इसमें भी क्लोरीन का जो है परमाणु भार दिया गया है पैंतीस दशमलव पाँच और आयोडीन का है एक सौ सत्ताईस, और इनका जब औसत निकालते हैं तो ये इक्यावन पॉइंट टू फाइव आता है, जो कि लगभग ब्रोमीन के बराबर है। ठीक है, ब्रोमीन के परमाणु भार के बराबर है। ठीक है, तो इसी तरह से इनके तीन ट्रायड बन पाए थे, तीन ट्रायड इन्होंने बनाए थे, कैल्शियम, स्ट्रोंटियम, बेरियम। ये जो है इनका तीसरा ट्रायड है। तो इसमें यही पूछा गया है कि इनका जो एक ट्रायड है उसका पहला और तीसरा सदस्य कैल्शियम और बेरियम होगा। यहाँ पे बेरियम पहला और तीसरा सदस्य अगर कैल्शियम और बेरियम है तो इस त्रिक का दूसरा सदस्य कौन होगा, तो इस त्रिक का दूसरा सदस्य कौन है, स्ट्रोंटियम है। तो यहाँ पे स्ट्रोंटियम, बी ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो इन्होंने इस तरह से तीन ट्रायड बनाए थे। ठीक है, इसके अलावा तीन ट्रायड के अलावा और ट्रायड नहीं बन पाए थे, तो इसलिए जो है इनका ये जो वर्गीकरण है ये आगे सक्सेस नहीं हो पाया। तो यहाँ पे राइट आंसर क्या हो गया, बी ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा, स्ट्रोंटियम। अगला क्वेश्चन है, गुणसूत्र में क्रोमेटिड्स जिस बिंदु पर संलग्न होते हैं उस बिंदु का नाम क्या है? तो गुणसूत्र यानी कि क्रोमोसोम, तो ये कुछ इस तरह से इनकी संरचना होती है। ठीक है, तो ये जो है क्या है, ये जो है क्रोमेटिड्स हैं। ठीक है, ये क्रोमेटिड्स हैं और ये जिस बिंदु पर संलग्न होते हैं, यहाँ पर संलग्न हो रहे हैं, दोनों आपस में मिल रहे हैं, तो इस बिंदु को पूछा गया है क्या कहते हैं, तो इसको कहते हैं सेंट्रोमियर। ठीक है, सेंट्रोमियर कहते हैं। तो यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, सेंट्रोमियर। ठीक है, और जीन कहाँ पर उपस्थित होते हैं, तो जीन यहाँ पर कहीं पे जो है जीन उपस्थित होते हैं, जो कि आनुवंशिक लक्षणों को एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में ले जाते हैं। अगला क्वेश्चन है, आधुनिक आवर्त सारणी में पहला धातु तत्व क्या है? तो पहला धातु तत्व यहाँ पे बताना है आधुनिक आवर्त सारणी यानी कि मॉडर्न पीरियोडिक टेबल में। तो आधुनिक आवर्त सारणी किसने बनाई थी, तो हेनरी मोजले ने बनाई थी। और इसमें कितने तत्व हैं, तो इसमें 118 तत्व हैं।
और इसमें पहला तत्व कौन सा है? फर्स्ट एलिमेंट है हाइड्रोजन, इसका परमाणु क्रमांक होता है एक। लेकिन यहाँ पे पहला धातु तत्व पूछा गया है, पहला मेटल। तो पहला जो धातु तत्व होता है वो कौन होता है? तो लिथियम जो है पहला धातु तत्व है। इसका परमाणु क्रमांक कितना होता है? तीन होता है। और ये सबसे हल्की होती है। सबसे हल्की धातु की बात करें, सबसे हल्की धातु होती है लिथियम। और सबसे भारी धातु की बात करें तो कौन सी होती है सबसे भारी? तो वो होती है ऑस्मियम। ठीक है, ऑस्मियम जो है सबसे भारी धातु होती है और इसका परमाणु क्रमांक होता है सेवेंटी सिक्स। ठीक है, तो यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा? पहला धातु तत्व कौन सा है? लिथियम। अगला क्वेश्चन है, पानी से भरे गिलास में रखा गया नींबू गिलास की बगल से देखने पर इसके वास्तविक आकार से बड़ा प्रतीत होता है, तो इसका कारण क्या है? तो अगर किसी गिलास में नींबू रखा है, ठीक है, पानी से भरा हुआ गिलास है, इसमें नींबू रखा है या कोई भी चीज़ रखी है, तो वो अगर इधर से आप देखेंगे, इधर से आप देखेंगे तो ये आपको बड़ा दिखाई देगा। तो ये किस कारण से होता है? तो ये होता है अपवर्तन के कारण। ठीक है, अपवर्तन के कारण होता है। लेंस जो है अपवर्तन के सिद्धांत पर ही काम करता है। ठीक है, तो ये अपवर्तन के कारण होता है। तो यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा? प्रकाश का अपवर्तन। अपवर्तन क्या होता है? जब प्रकाश एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाता है तो उसकी गति में कुछ परिवर्तन होता है और उसकी जो चलने की दिशा होती है वो कुछ चेंज हो जाती है, तो इसी को कहते हैं प्रकाश का अपवर्तन। ठीक है, तो यहाँ पे डी ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, इनमें से कौन सा एक असंतृप्त हाइड्रोकार्बन है? तो संतृप्त हाइड्रोकार्बन यानी सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन कौन से होते हैं? तो जितने भी एल्केन फैमिली के कंपाउंड होते हैं, जितने भी एल्केन फैमिली के हाइड्रोकार्बन होते हैं वो क्या होते हैं? संतृप्त हाइड्रोकार्बन होते हैं और इनमें कार्बन कार्बन के बीच में सिंगल बॉन्ड होता है। अगर कार्बन कार्बन के बीच में डबल बॉन्ड होता है तो ये होती है कौन सी फैमिली? ये होती है एल्कीन फैमिली। ठीक है, एल्कीन फैमिली होती है। इसमें कार्बन कार्बन के बीच में डबल बॉन्ड होता है और कार्बन कार्बन के बीच में ट्रिपल बॉन्ड होता है तो वो होती है एल्काइन फैमिली, जिसमें लास्ट में आइन लगा होगा, जैसे एथाइन, मेथाइन, ये सब। एल्केन में क्या होगा? एथेन, मेथेन, प्रोपेन, इस तरह से। एल्कीन में एथीन, मेथीन, इस तरह से होगा। तो यहाँ पे आप नाम से भी पहचान सकते हैं कि कौन सा संतृप्त है। संतृप्त केवल एल्केन वाले होते हैं। एल्कीन और एल्काइन जहाँ पे कार्बन कार्बन के बीच में डबल या ट्रिपल बॉन्ड होगा वो असंतृप्त होंगे। ठीक है, तो इनका नाम देखकर भी आप पता लगा सकते हैं। तो यहाँ पे ब्यूटेन, प्रोपेन और पेंटेन ये सभी क्या होंगे? एल्केन फैमिली के कंपाउंड होंगे और ये संतृप्त हाइड्रोकार्बन होंगे। एथाइन जो है ये जो है एल्काइन फैमिली का होगा और ये असंतृप्त होगा। ठीक है, ये कैसा होगा? असंतृप्त होगा। तो राइट आंसर यही हो जाएगा ऑप्शन डी। या फिर अगर फार्मूला दिया गया है तो भी आप पता लगा सकते हैं। जो संतृप्त हाइड्रोकार्बन होते हैं वो C N H two N plus two के फॉर्म में होते हैं। ठीक है, यानी कि अगर कार्बन का एन एटम है तो हाइड्रोजन के कितने होंगे? टू एन प्लस टू। जैसे कि मान लीजिए प्रोपेन है तो प्रोपेन का फॉर्मूला होता है सी थ्री एच एट, ठीक है। तो यहाँ पे जो है अगर कार्बन के तीन एटम है तो हाइड्रोजन के कितने होने चाहिए, टू एन प्लस टू, यानी कि two into three plus two, तो दो तीन छः प्लस दो यानी कि आठ, ठीक है। तो यहाँ पे आठ एटम हो गए, ठीक है। तो यहाँ पे यानी कि अगर इस फॉर्म में है C N H two N plus two के फॉर्म में है तो यानी कि वो संतृप्त हाइड्रोकार्बन है, एल्केन फैमिली का हाइड्रोकार्बन है, ठीक है। तो यहाँ पे इसका राइट आंसर हो गया ऑप्शन डी इथाइन। अगला क्वेश्चन है, रक्त का कौन सा घटक भोजन, कार्बन डाइऑक्साइड और नाइट्रोजन युक्त कचरे का परिवहन करता है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा प्लाज्मा। प्लाज्मा जो है ब्लड में कितना परसेंट होता है, 55% ऑफ ब्लड जो है प्लाज्मा होता है, ठीक है। और ये कोशिकाओं और ऊतकों को पोषक तत्व तो पहुंचाता है। और इसके अलावा रक्त कोशिकाओं में जब उपापचयी क्रियाएं होती हैं यानी मेटाबॉलिक एक्टिविटीज होती हैं तो उसके दौरान जो भी गैर जरूरी पदार्थ बनते हैं उनके उत्सर्जी अंगों तक ये पहुंचाता है, जैसे कि कार्बन डाइऑक्साइड को फेफड़ों तक पहुंचाता है और नाइट्रोजनस वेस्ट जैसे कि यूरिया, यूरिक एसिड, इन सबको कहाँ पहुंचाता है, तो किडनी तक पहुंचाता है, ठीक है। तो यहाँ पे बी ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा प्लाज्मा। अगला क्वेश्चन है, किसी फूल के मादा प्रजनन हिस्से को क्या कहा जाता है? तो किसी फूल के मादा प्रजनन हिस्से को कहते हैं स्त्री केसर, स्त्री केसर कहते हैं या अंडप कहते हैं, ठीक है। तो डी ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। और ये जो है यहाँ पे आप देख सकते हैं बीच में, सबसे बीच में जो पोर्शन है ये स्त्री केसर है पूरा यहाँ से यहाँ तक, ठीक है। तो इसमें सबसे ऊपर का जो पोर्शन होता है इसको वर्तिकाग्र कहते हैं, जिसको स्टिग्मा भी कहते हैं, और जो ये नलिका होती है इसको वर्तिका या स्टाइल कहते हैं। और सबसे नीचे जो गोल सा पार्ट है इसको अंडाशय या ओवरी कहते हैं। इसी में जो है बीजांड भरे होते हैं छोटे छोटे, इनको बीजांड या ओव्यूल कहते हैं, ओव्यूल या बीजांड कहते हैं, जो आगे चल करके बीज बन जाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे डी ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा अंडप, या इसको कार्पल भी कहते हैं, कार्पल या पिस्टिल भी कहते हैं, ठीक है। और यहाँ पे पुंकेसर कौन सा है? पुंकेसर जो है ये नर प्रजनन हिस्सा होगा किसी फूल का, और ये ये वाला है, यहाँ पे आप देख सकते हैं ये पूरा पोर्शन। तो इसमें सबसे ऊपर जो है परागकोश होता है जिसको एंथर कहते हैं, इसी में परागकण जो है चिपके होते हैं। और ये जो नीचे सपोर्ट के लिए पाइप है इसको पुतंतु या फिलामेंट कहते हैं, ठीक है। और ये दोनों भाग मिलकर के क्या बनाते हैं, स्टेमन या पुंकेसर बनाते हैं, जो कि किसी फूल का नर प्रजनन हिस्सा होता है। और ये जो पंखुड़ियाँ हैं इनको क्या कहते हैं, तो इनको दल या पेटल्स कहते हैं, ठीक है, इनको दल कहते हैं। और ये जो ग्रीन वाला पोर्शन है जो सपोर्ट के लिए नीचे होता है तो इनको क्या कहते हैं, इनको बाह्य दल या सेपल कहते हैं, ठीक है, बाह्य दल या सेपल कहते हैं। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित जानवरों में से कौन सा सरीसृप वर्ग से संबंधित नहीं है? तो सरीसृप वर्ग यानी कि रेप्टाइल्स, तो रेप्टाइल्स जो रेंगने वाले जीव होते हैं वो रेप्टाइल्स होते हैं। तो यहाँ पे कछुआ, मगरमच्छ और सांप ये क्या है, ये सभी जो है रेप्टाइल्स हैं, सरीसृप हैं। मेढक ये उभयचर हैं, उभयचर उभयचर जो है ये जल और थल यानी कि ज़मीन और पानी दोनों जगह रहते हैं, इनको उभयचर कहते हैं या एम्फीबियंस कहते हैं। तो कछुआ भी आपका ज़मीन और पानी दोनों जगह रहता है, मगरमच्छ भी रहता है, सांप भी रहते हैं। तो इनमें अंतर क्या होता है? तो इसमें जो है अंतर होता है, जो रेप्टाइल्स होते हैं ये फेफड़े से सांस लेते हैं, इनके अंडों का खोल जो है कठोर होता है और त्वचा इनकी जो है शुष्क होती है और त्वचा पर सल्क होते हैं, सल्क युक्त इनकी त्वचा होती है। लेकिन जो उभयचर होते हैं ये फेफड़े और गलफड़े दोनों से सांस लेते हैं और इनके अंडों का जो खोल होता है वो मुलायम होता है, झिल्ली की तरह इनके अंडों का खोल होता है और इनकी जो त्वचा होती है वो चिपचिपी सी होती है। ठीक है, तो ये अंतर होते हैं। तो यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा? सरीसृप इसमें कौन नहीं है? तो मेढक जो है सरीसृप नहीं है, उभयचर है। अगला क्वेश्चन है, कॉपर सल्फेट का जलीय विलयन कैसा होता है? तो कॉपर सल्फेट का जलीय विलयन जो है ये अम्लीय होता है। कॉपर सल्फेट जिसका फॉर्मूला होता है सी यू एस ओ फोर, तो इसका जलीय विलयन जो है कैसा होता है? अम्लीय होता है। तो अगर अम्लीय होगा तो ये जो है नीले लिटमस पेपर को लाल कर देता है। ठीक है, नीले को लाल कर देता है क्योंकि अम्ल जो है नीले को लाल करता है और जो क्षार होता है वो लाल लिटमस पेपर को नीला करता है। तो यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा? यहाँ पे इसका सी ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा, नीले लिटमस को लाल रंग में परिवर्तित करता है। अगला क्वेश्चन है, यदि किसी वस्तु का वेग इसके प्रारंभिक वेग से दुगना कर दिया जाए तो इसकी गतिज ऊर्जा इसकी प्रारंभिक गतिज ऊर्जा का एन गुना हो जाती है, तो एन का मान बताना है। तो गतिज ऊर्जा यानी काइनेटिक एनर्जी, इसका फॉर्मूला होता है half into M into V square, M यानी कि द्रव्यमान, वी यानी कि वेग। तो यहाँ पे बताया गया कि v को अगर दुगना कर दिया जाए, वेग को अगर दुगना कर देते हैं तो क्या होगा? तो करके देख लेते हैं, one upon two into M और v को अगर दुगना करेंगे तो टू we हो जाएगा, तो यहाँ पे टू we का होल स्क्वायर हो जाएगा। ठीक है, यानी कि one upon two into M और टू का स्क्वायर फोर इंटू we का स्क्वायर वी स्क्वायर. ठीक है, तो अब अगर हम यहाँ पे पहले से कंपेयर कर देंगे, पहले वाली जो गतिज ऊर्जा है और अब वाली जो गतिज ऊर्जा है, तो इसमें कंपेयर करेंगे तो हाफ से हाफ कैंसिल हो गया, एम से एम कैंसिल हो गया, वी स्क्वायर से वी स्क्वायर कैंसिल हो गया। तो यहाँ पे जो रेशियो आ जाएगा वो वन रेशियो फोर आ जाएगा। ठीक है, वन रेशियो फोर आ जाएगा। तो पहले अगर गतिज ऊर्जा एक थी तो अब हो गई है चार, तो कितने गुना हो गई है? तो चार गुना हो गई है। तो एन का मान कितना आ जाएगा? चार गुना हो जाएगा। ऑप्शन बी यहाँ पे राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, एक ध्वनि तरंग की आवृत्ति चार किलो हर्ट्ज है, तरंग दैर्ध्य दिए गए चालीस सेंटीमीटर है, तो ध्वनि तरंग द्वारा तीन दशमलव दो किलोमीटर की दूरी तय करने में कितना समय लगेगा? तो तरंग की आवृत्ति दी गई है, फ्रीक्वेंसी कितनी दी गई है? चार किलो हर्ट्ज, और इसको हमें हर्ट्ज में चेंज करना होगा क्योंकि एसआई यूनिट जो है हर्ट्ज होती है। तो ये हज़ार से मल्टीप्लाई कर देंगे तो हो जाएगा चार हज़ार हर्ट्ज। ठीक है, और फिर दिया गया तरंग दैर्ध्य यानी कि लैम्डा, तो लैम्डा दिया गया चालीस सेंटीमीटर, तो इसको भी हमें मीटर में चेंज करना होगा। सौ से डिवाइड करेंगे तो ये हो जाएगा पॉइंट फोर मीटर, और दूरी दी गई है डिस्टेंस तीन दशमलव दो किलोमीटर, डिस्टेंस दिया गया है तीन दशमलव दो किलोमीटर।
ठीक है, तो ये जो है मीटर में इसको भी हमें चेंज करना होगा, तो ये 3200 मीटर हो जाएगा। और निकालना क्या है, टाइम निकालना है, तो टाइम इक्वल टू होता है डिस्टेंस अपॉन स्पीड। ठीक है, दूरी बटे चाल। तो डिस्टेंस तो हमें पता है कि 3200 किलोमीटर है, स्पीड नहीं पता है, तो स्पीड जो है तरंग की स्पीड होती है फ्रीक्वेंसी इंटू लैम्डा। ठीक है, आवृत्ति गुणे तरंग दैर्ध्य। तो यहाँ पे हम डी अपॉन एस की जगह पे फ्रीक्वेंसी इंटू लैम्डा लिख सकते हैं। और यहाँ पे डी कितना दिया गया है, 3200 है, डिस्टेंस कितना है 3200 है, और फ्रीक्वेंसी दी गई है 4000, तो यहाँ पे 4000 लिख दिया हमने। और लैम्डा का मान कितना है, तो पॉइंट फोर है। ठीक है, पॉइंट फोर लिख दिया। पॉइंट हटाएंगे तो यहाँ पे एक जीरो लग जाएगा, तीन जीरो से ये तीन जीरो कैंसिल, चार से बत्तीस को डिवाइड करेंगे आठ बार जाएगा। ठीक है, और चार से आठ को डिवाइड करेंगे दो बार जाएगा, तो यानी कि दो आ गया, दो सेकेंड, ये जो है टाइम आ जाएगा। ठीक है, और यही हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा रेडियोधर्मी तत्व नहीं है? तो रेडियोधर्मी तत्व यानी कि रेडियो एक्टिव एलिमेंट्स कौन से होते हैं? तो ऐसे तत्व जिसमें से अल्फा बीटा गामा किरणें अपने आप उत्सर्जित होती रहती हैं, उनको जो है रेडियोधर्मी तत्व कहते हैं। तो ज़्यादातर जो 83 एटॉमिक नंबर से ऊपर के जो एलिमेंट होते हैं वो जो है रेडियोधर्मी होते हैं। तो यहाँ पे अगर हम बात करें प्लूटोनियम की, तो इसका एटॉमिक नंबर होता है 94, थोरियम का होता है 90 और टाइटेनियम का होता है 22 और यूरेनियम का होता है 92। ठीक है, तो 83 से ऊपर जो ज़्यादातर तत्व होते हैं वो रेडियो एक्टिव होते हैं। तो इसमें कौन नहीं होगा? तो टाइटेनियम, जिसका जो है 22 एटॉमिक नंबर है, तो ये जो है रेडियो एक्टिव नहीं होगा। ठीक है, बाकी प्लूटोनियम, थोरियम, यूरेनियम ये सभी रेडियो एक्टिव होते हैं। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा कथन गलत है? कौन सा कथन गलत है? तो पहला कथन है पदार्थों के कण स्थिर अवस्था में होते हैं। तो जो पदार्थ होते हैं चाहे वो ठोस हो, द्रव हो या गैस हो, ये छोटे छोटे कणों से मिलकर के बने होते हैं। ठीक है, और ये स्थिर नहीं होते हैं, ये गतिमान होते हैं हमेशा। जो ठोस होते हैं इनके कण जो होते हैं ये ज़्यादा पास पास होते हैं, तो ये कम गतिमान होते हैं, और जो द्रव होते हैं ये इनसे ज़्यादा गतिमान होते हैं इनके कण, और गैसों के कण जो है सबसे ज़्यादा गतिशील होते हैं। ठीक है, तो गैस जो होते हैं, गैसों के कण, इनमें गतिज ऊर्जा सबसे ज़्यादा होती है। और यहाँ पे दूसरा कथन दिया गया है, पदार्थों के कणों के बीच में स्थान होते हैं, तो बिल्कुल इनके बीच में स्थान होते हैं। ठोस जो होते हैं इनके बीच में कम स्थान होता है, द्रव में उससे ज़्यादा स्थान होता है, और गैसों में जो है सबसे ज़्यादा स्थान होता है। फिर दिया गया पदार्थों के कण बहुत छोटे होते हैं, तो बिल्कुल पदार्थों के कण बहुत छोटे छोटे होते हैं, छोटे छोटे कणों से मिलकर के पदार्थ बनते हैं। फिर दिया गया पदार्थों के कण एक दूसरे को आकर्षित करते हैं, तो बिल्कुल पदार्थों के जो कण होते हैं वो एक दूसरे को आकर्षित करते हैं। जो ठोस पदार्थ होते हैं, सॉलिड होते हैं, इनमें आकर्षण बल सबसे ज़्यादा होता है, तो इसलिए इनके जो कण होते हैं वो पास पास में होते हैं और इसीलिए जो है इनकी गति कम होती है।
और जो द्रव होते हैं उनके कण जो है उतना ज़्यादा आकर्षण बल नहीं होता है, तो इसलिए थोड़ा दूर दूर होते हैं। और गैस जो होते हैं इनमें आकर्षण बल सबसे कम होता है, तो इसलिए इनके कण जो है सबसे ज़्यादा दूर दूर होते हैं, ठीक है, और इसलिए ये सबसे ज़्यादा गतिशील होते हैं। तो यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा? पहला जो कथन है वो गलत है, पदार्थों के कण स्थिर अवस्था में नहीं होते हैं, हमेशा गतिमान अवस्था में होते हैं, ठीक है, तो ए ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, किसी वस्तु के ऊंचाई से गिरने पर इसकी स्थितिज ऊर्जा और गतिज ऊर्जा का क्या होता है? तो कोई वस्तु है, जब ये ऊंचाई से गिराई जाती है, मान लीजिए ये ऊंचाई है इसकी, और यहाँ से नीचे ज़मीन पर गिराई जाती है, ठीक है, तो ये ऊंचाई हो गई इसकी, तो गिराई जाएगी तो इसकी गतिज ऊर्जा और स्थितिज ऊर्जा पर क्या प्रभाव पड़ेगा? तो जो स्थितिज ऊर्जा होती है, पोटेंशियल एनर्जी, इसका फॉर्मूला होता है m into G into H. तो ऊंचाई जैसे जैसे कम होगी इसकी स्थितिज ऊर्जा क्या होगी, कम होती जाएगी। और गतिज ऊर्जा का फॉर्मूला क्या होता है? गतिज ऊर्जा का फॉर्मूला होता है half into M into V square. तो जैसे जैसे नीचे आएगी तो इसको जो है पृथ्वी अपनी ग्रेविटी के कारण इसको अपनी ओर खींच रही है, गुरुत्वीय त्वरण इस पर लग रहा है 9.8 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर की दर से इस पर जो एक्सेलेरेशन लग रहा है, तो इसके कारण जो है इसकी गति बढ़ती जाएगी, इसका वेग जो है बढ़ता जाएगा, v का मान बढ़ता जाएगा, और इसका मान अगर बढ़ता जाएगा तो यानी कि काइनेटिक एनर्जी इसकी बढ़ती जाएगी, गतिज ऊर्जा बढ़ती जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पे गतिज ऊर्जा इसकी बढ़ती जाएगी जैसे जैसे ये नीचे आएगी और स्थितिज ऊर्जा कम होती जाएगी। तो राइट आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा, यहाँ पे इसका राइट आंसर होगा इसकी स्थितिज ऊर्जा कम हो जाती है और गतिज ऊर्जा बढ़ जाती है। बी ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, नाइट्रोजन परमाणु उपस्थित न्यूट्रॉनों की संख्या क्या होगी? तो नाइट्रोजन, नाइट्रोजन का परमाणु क्रमांक होता है सात और उसका परमाणु भार होता है, एटॉमिक मास कितना होता है, चौदह। तो जो परमाणु भार होता है, परमाणु भार ये किससे मिलकर के बना होता है? तो ये जो है प्रोटॉनों की संख्या प्लस न्यूट्रॉनों की संख्या से मिलकर के बना होता है, ठीक है। तो यहाँ पे प्रोटॉनों की जो संख्या होती है इसी को परमाणु क्रमांक भी कहते हैं। जितनी प्रोटॉनों की संख्या होती है वही जो है परमाणु क्रमांक होता है, ठीक है। तो परमाणु क्रमांक सात है और परमाणु भार कितना है, चौदह, और न्यूट्रॉन हमें निकालना है, तो न्यूट्रॉन इक्वल टू क्या हो जाएगा, चौदह माइनस सात हो जाएगा, यानी कि जो है न्यूट्रॉनों की संख्या कितनी हो जाएगी, सात हो जाएगी। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन सी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा सात। अगला क्वेश्चन है, चंद्रमा की सतह पर किसी लड़के का भार 300 न्यूटन है, तो पृथ्वी की सतह पर उसी लड़के का भार क्या होगा? तो भार यानी कि वेट, ये किसके बराबर होता है, तो ये m इंटू जी के बराबर होता है, द्रव्यमान गुणे गुरुत्वीय त्वरण।
और जो ग्रेविटी होती है, गुरुत्वीय त्वरण, ये हर जगह अलग अलग होती है। तो चंद्रमा की सतह पर अलग ग्रेविटी होगी, पृथ्वी की सतह पर अलग होगी। तो जो पृथ्वी की सतह है उस पर चंद्रमा की सतह से ग्रेविटी जो है छः गुना होती है, ठीक है। तो यहाँ पे अगर ग्रेविटी का मान छः गुना होगा तो यानी कि वेट भी छः गुना हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे पृथ्वी पर वेट जो होगा वो छः गुना हो जाएगा चंद्रमा की सतह से। तो यानी कि 300 न्यूटन अगर चंद्रमा पर है तो पृथ्वी पर कितना होगा, अगर मून पर जो है 300 न्यूटन है तो अर्थ पर कितना हो जाएगा, 300 गुणे छः न्यूटन हो जाएगा, यानी कि कितना 1800 न्यूटन जो है भार होगा पृथ्वी पर। तो ऑप्शन बी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा 1800 न्यूटन। अगला क्वेश्चन है, काम करने की क्षमता को क्या कहा जाता है? तो कार्य करने की क्षमता को कहते हैं ऊर्जा, ठीक है, ऊर्जा जिसका एसआई मात्रक क्या होता है, जूल होता है। और वर्क डन का भी, कार्य का भी एसआई मात्रक क्या होता है, जूल होता है, ठीक है। और कार्य करने की दर को क्या कहते हैं? तो कार्य करने की दर को कहते हैं, कार्य करने की दर जो है क्या कहलाती है, इसको कहते हैं पावर, ठीक है, जो कि वर्क डन अपॉन टाइम होता है। और इसका पावर का एसआई मात्रक क्या होता है, तो वाट होता है। तो यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा, कार्य करने की क्षमता को कहते हैं ऊर्जा, ऑप्शन डी। अगला क्वेश्चन है, बल के समीकरण में F किसके बराबर है? तो F इक्वल टू होता है m इंटू ए, ठीक है। बल बराबर क्या होता है, द्रव्यमान गुणे त्वरण, ठीक है, मास इंटू एक्सेलरेशन। तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा option C, mass into acceleration. और बल की एसआई यूनिट क्या होती है, तो न्यूटन, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसने नियम प्रदान किया था कि तत्वों का आवर्ती गुणधर्म उनके परमाणु द्रव्यमानों का आवधिक गुणधर्म होता है? तो ये जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा मेंडलीव। मेंडलीव जिन्होंने पहली बार आवर्त सारणी बनाई थी, इसलिए इनको आवर्त सारणी का जनक कहते हैं। इससे पहले भी तत्वों का वर्गीकरण किया था, डोबर्नियर ने सबसे पहले किया था, फिर न्यूलैंड्स ने किया था, लेकिन इन्होंने जो वर्गीकरण किया था उसमें ना ही आवर्त होते थे ना ही समूह होता था, यानी कि पीरियड और ग्रुप नहीं होते थे। मेंडलीव ने जो वर्गीकरण किया उसमें आवर्त भी थे और ग्रुप भी थे, ठीक है, तो इसलिए इनको आवर्त सारणी का जनक कहते हैं। और इन्होंने जो तत्वों का वर्गीकरण किया था इसमें जो है परमाणु द्रव्यमान के आधार पर तत्वों को अरेंज किया था। तो ये जो है इनका नियम है कि तत्वों का आवर्ती गुणधर्म उनके परमाणु द्रव्यमानों का आवधिक गुणधर्म होता है, ठीक है। अगर यहाँ पे परमाणु द्रव्यमानों की जगह परमाणु क्रमांकों होता तो इसका आंसर क्या होता, परमाणु क्रमांकों होता तो इसका आंसर हो जाता मोजले, हेनरी मोजले, क्योंकि इन्होंने जो है आधुनिक सारणी जो बनाई है उसमें इन्होंने परमाणु क्रमांक के आधार पर तत्वों को अरेंज किया है, ठीक है। तो यहाँ पे परमाणु द्रव्यमान पूछा गया है तो मेंडलीव हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित उपकरणों में से कौन सा चालक में विभवांतर बनाए रखने में मदद करता है?
तो विभवांतर यानी कि वोल्टेज। तो जब हम किसी चालक को सेल या बैटरी से जोड़ देते हैं तो उसके अंदर क्या हो जाता है, करंट आ जाता है, और करंट आ जाएगा तो वोल्टेज हो जाएगा, ठीक है, विभवांतर हो जाएगा। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन बी, सेल या बैटरी। और यहाँ पे गैल्वेनोमीटर दिया गया है, तो गैल्वेनोमीटर क्या होता है, ये विद्युत धारा मापने के काम में आता है, जो स्मॉल करंट होती है, ठीक है, उसको मापने के काम में आता है। वोल्ट मीटर की बात करें तो वोल्ट मीटर जो है नाम से ही पता चल रहा है कि ये वोल्टेज को मापता है, और एमीटर जो है ये भी विद्युत धारा को मापता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, कार्बन के निम्न अपररूपों में से धातु विज्ञान में अपचयन एजेंट के रूप में किसका प्रयोग किया जाता है? तो कार्बन का जो है एलोट्रोप है कोक, कोक का प्रयोग किया जाता है धातु अयस्कों से धातु को निकालते समय। कोक जो है ये क्या है, ये कार्बन का एक एलोट्रोप है, एक अपररूप है जो कि अक्रिस्टलीय अपररूप होता है। इसके अलावा चारकोल भी जो है अक्रिस्टलीय अपररूप होता है। ग्रेफाइट की बात करें तो ये क्रिस्टलीय अपररूप होता है, ये क्रिस्टलीय अपररूप होता है। इसके अलावा हीरा और फुलेरिन भी क्रिस्टलीय अपररूप होता है, ठीक है। तो यहाँ पे कोक जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किसका प्रयोग पेयजल को कीटाणु रहित बनाने में किया जाता है? तो पेयजल में कीटाणु मारने के लिए प्रयोग किया जाता है ब्लीचिंग पाउडर का। ब्लीचिंग पाउडर इसका फॉर्मूला होता है C A O C L two, जिसको कहते हैं कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड। इसका प्रयोग कीटाणु मारने में किया जाता है, रंग उड़ाने में भी इसका प्रयोग करते हैं और पेपर बनाने में भी इसका प्रयोग किया जाता है। और ये बनता कैसे है? तो कैल्शियम हाइड्रोक्साइड, जिसको बुझा हुआ चूना कहते हैं, इसमें जब क्लोरीन गैस पास कराई जाती है, क्लोरीन गैस पास कराते हैं तो बनता है C A O C L two, जो कि क्या है, ब्लीचिंग पाउडर है और साथ में वाटर, ठीक है। तो इस तरह से इसका निर्माण होता है और बी ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा ब्लीचिंग पाउडर। अगला क्वेश्चन है, स्पष्ट प्रतिध्वनि सुनने के लिए मूल ध्वनि और प्रतिध्वनि के बीच समय का अंतराल कम से कम कितना होना चाहिए? तो हमारे जो कान है इस पर किसी ध्वनि का असर 0.1 सेकेंड तक रहता है, ठीक है, 0.1 सेकेंड तक किसी ध्वनि का असर रहता है, तो कम से कम इतना अंतराल होना चाहिए, ठीक है। दो ध्वनियों के बीच इतना अंतराल होगा तो दोनों ध्वनियां स्पष्ट रूप से सुन सकते हैं। तो डी ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा 0.21 सेकेंड। ये भी क्वेश्चन आता है कि स्पष्ट प्रतिध्वनि सुनने के लिए दूरी कितनी होनी चाहिए, जहां से ध्वनि टकरा करके वापस आ रही है, प्रतिध्वनि जहां से आ रही है तो उसकी दूरी कितनी होनी चाहिए। तो मान लीजिए कोई व्यक्ति खड़ा है और इसकी ध्वनि किसी पहाड़ से टकरा करके आ रही है, तो इस व्यक्ति और पहाड़ के बीच में दूरी कम से कम कितनी होनी चाहिए, तो 17.2 मीटर की दूरी कम से कम होनी चाहिए, तब जो है इसको स्पष्ट प्रतिध्वनि सुनाई देगी, ठीक है। तो दोस्तों आज का वीडियो यहीं पर समाप्त करता हूँ। वीडियो कैसा लगा आपको कमेंट करके जरूर बताइएगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर कर दीजिएगा, और जो नए दोस्त हैं चैनल पर, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लीजिएगा, ताकि अगला वीडियो अपलोड होते ही उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care.